नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं आपके टीचर्स फैमिली टीटी फैमिली की बात करेंगे और आज की क्लास में आपके biology का पार्ट रहेगा और biology का यह पार्ट नंबर क्लास नंबर ट्वेंटी रहेगा, जिसमें हम बेहतरीन बेमिसाल आपके थर्टी प्रश्न करने वाले हैं। और इसके पहले भी ऑलरेडी पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं, सभी पार्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसका आई बटन पे ऑलरेडी लिंक दे दिया गया है। तो प्लेलिस्ट अवश्य कीजिए, आपके पार्ट वाइज syllabus के अकॉर्डिंग चल रही है और जल्दी आपके आपके चैप्टर वाइज हमारी क्लासेज होने वाली हैं। जो आपके syllabus में चैप्टर है, चैप्टर वाइज क्लास होने वाली है, प्रैक्टिस सेट होने वाला है, तो सभी लोग तैयार हो जाइएगा, कमर कस लीजिएगा। चलिए आज के पार्ट में हम टॉप थर्टी क्वेश्चन करेंगे और आपका फीडबैक जानेंगे, जिनमें से पहला प्रश्न है जो कि पिछले पार्ट का मॉक क्वेश्चन था कि एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका की संक्रामक अवस्था होती है, ट्रोफोजॉइट अवस्था, ध्रुवकेंद्र की पुटी अवस्था, चतुष्केंद्र की पुटी अवस्था या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका की संक्रामक जो अवस्था होती है वह हमारी कहला जाती है चतुष्केंद्र की पुटी अवस्था की बात करेंगे। ये पुटियां जो होती हैं सूखे के प्रति अत्यंत प्रतिरोधी होती हैं और मनुष्य के शरीर में बाहर आने के पश्चात लगभग आपके 10 से लेके 12 दिन तक जीवित रह सकती हैं। दूषित भोजन या जल के माध्यम से ये पुटियां स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कर संक्रमण फैलाती हैं। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न, केचुए में निम्नलिखित में से कौन से खंड में पेशणी गिजैड उपस्थित होते हैं? नौवें खंड में, अठारहवें, तेरहवें या सोलहवें खंड में उपस्थित होती हैं। तो केचुए में जिस खंड में आपके पेशणी उपस्थित होती हैं, गिजार्ड उपस्थित होता है, वह हमारा कहलाता है नौवें खंड में। दोस्तों आठवें खंड तथा नौवें खंड के अधिकांश भाग में यह उपस्थित होती है और यह केचुआ की आहार नाल में पाए जाने वाला एक पेशी कक्ष के समान भाग होता है। इसकी दीवार मोटी पेशी होती है। इसके भीतर की ओर क्यूटिकल पाई जाती है। पेशड़ी केचुए की आहार नाल में भोजन को क्या करती है? पीसने का कार्य करती है, भोजन को पीसने का कार्य करती है। अगला, पादप कोशिकाओं में रिक्तिका को घोरने वाली झिल्ली कहलाती है टोनोप्लास्ट, टोनोप्लाज्म, जैकेट या कोशिका कला की बात करेंगे। तो पादप कोशिकाओं में रिक्तियां या रिक्तिका को घेरने वाली जो झिल्ली कहलाती है वह हमारी झिल्ली हो जाती है टोनोप्लास्ट। जी दोस्तों, पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न कि मनुष्य के शरीर में ताप नियामक केंद्र संबंधित होता है, प्रमस्तिष्क से, अनुमस्तिष्क से, हाइपोथैलेमस से या मेडुला ऑब्लोंगेटा से की बात करेंगे। तो आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्व व्याख्याता लोग हैं, आप सभी लोग यहाँ पे एग्जाम को फतेह करने के लिए आए हैं, इसलिए आपका कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। तो दोस्तों मनुष्य के शरीर में ताप नियामक केंद्र जो संबंधित होता है वह किससे होता है? आपके हाइपोथैलेमस से होता है। हाइपोथैलेमस कशेरुकियों के मस्तिष्क का एक भाग होता है जो अग्र मस्तिष्क से यह व्युत्पन्न होता है तथा थैलेमस एवं सेरिब्रम के नीचे अधर सतह पर यह स्थित होता है। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न है, रेशम के धागे में क्या उपस्थित होता है? फाइब्रोइन, केराटिन, एल्ब्यूमिन या ग्लोब्यूलिन की बात करेंगे। तो हम सभी लोग जानते हैं, आप भी जानते हैं कि रेशम के धागे में क्या उपस्थित होता है। रेशम के धागे में आपका फाइब्रोन उपस्थित होता है। देखिए फाइब्रोन की अगर बात करें तो रेशम आता है। एल्ब्यूमिन की बात करते हैं तो इसमें आपका अंडा, रुधिर, प्लाज्मा आ जाते हैं। केराटिन की अगर बात करते हैं, केराटिन प्रोटीन में कौन-कौन से आते हैं? इसमें आ जाता है बाल और आपकी त्वचा। इसके बाद आपका आता है ग्लोबुलिन। ग्लोबुलिन प्रोटीन में क्या होता है आपका? रुधिर प्लाज्मा। क्या हो जाता है? रुधिर प्लाज्मा। तो यहाँ पे फाइब्रोइन की बात करते हैं रेशम, और केराटिन की बात करते हैं बाल और त्वचा, एल्बुमिन की बात करते हैं अंडा रुधिर प्लाज्मा, और ग्लोबुलिन की बात करते हैं रुधिर प्लाज्मा। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, परितंत्र की दो वनस्पतियों के बीच का संक्रमण भाग कहलाता है। जी हाँ, जो परितंत्र की दो वनस्पतियां होती हैं उनके बीच संक्रमण का भाग जो होता है वह आपका कहलाता है इकोटोन कहलाता है, इकोक्लाइन कहलाता है, इकोसिस्टम कहलाता है, इकेसिस कहलाता है। परितंत्र की दो वनस्पतियों के बीच जो संक्रमण का भाग कहलाता है वह हमारा कहला जाता है इकोटोन। जी हाँ दोस्तों, इकेसिस से क्या तात्पर्य होता है? देखिए इकेसिस से तात्पर्य होता है किसी नए क्षेत्र में परिस्थितियों से सामंजस्य के फलस्वरूप किसी जाति का सफलतापूर्वक स्थापित होना।
इसके बाद अगला प्रश्न है, कास्मिड क्या होता है? माइकोप्लाज्मा में बाह्य अनुवांशिक द्रव्य होता है, जीवाणु में वृत्ताकार डीएनए में होता है, जीवाणु में अतिरिक्त डीएनए होता है, या प्रतिलिपि के निर्माण हेतु जीवाणु में प्रविष्ट डीएनए खंड होता है। तो कास्मिड क्या होता है? हम सभी लोग जानते हैं कास्मिड जो होता है आपका, वह प्रतिलिपि के निर्माण हेतु जीवाणु में प्रविष्ट एक डीएनए खंड होता है। देखिए कास्मिड संकर वेक्टर है जिसका निर्माण लेमडा विभोजी की गुणसूत्र तथा प्लाज्मिड के डीएनए के संयोग से किया जाता है, और ये लगभग आपके, जी हाँ, चालीस हजार, लगभग आपके चालीस हजार क्षारक युग्मों वाले डीएनए खंड होते हैं, जिन्हें जीन पुस्तकालय हेतु प्रतिलिपियां कॉपीज तैयार करने के लिए डीएनए के साथ जीवाणु में प्रविष्ट करा दिया जाता है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। दोस्तों केंद्रक कला निम्नलिखित में से किसके साथ निरंतरता में होती है? रुक्ष अंतः प्रदप्पी जालिका, चिकनी अंतः प्रदप्पी जालिका, कोशिका कला या गोल्जी काय की बात करेंगे। दोस्तों केंद्रक कला जिसके साथ निरंतरता में होती है वह कहला जाती है रुक्ष अंतः प्रदप्पी जालिका। ये देखिए कैरियोथीका या केंद्रक आवरण या केंद्रक कला केंद्र को घेरने वाला एक आवरण है जो दो झिल्लियां, एक बाह्य केंद्रक कला एक अंतः केंद्रक कला द्वारा जो है निर्मित होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष डार्विन से संबंधित नहीं है? देखिए आप सभी लोग जानते हैं कि योगतम की उत्तरजीविता यह डार्विन से संबंधित है, अस्तित्व के लिए संघर्ष ये भी निष्कर्ष डार्विन से संबंधित है, प्राकृतिक चयन द्वारा जातियों की उत्पत्ति ये भी आपके निष्कर्ष डार्विन से संबंधित है। लेकिन उपार्जित लक्षणों की वंशागति, उपार्जित लक्षणों की वंशागति से तात्पर्य क्या होता है कि वे अंग जो अधिक उपयोग होते हैं, बड़े विकसित एवं अधिक समर्थ हो जाते हैं और इस प्रकार के परिवर्तित लक्षण उपार्जित लक्षण संतति में भी स्थानांतरित हो जाते हैं। उपार्जित लक्षणों की वंशागति लैमार्कवाद का मुख्य विचार था। तो ये आपका निष्कर्ष डार्विन से संबंधित नहीं है, इसलिए according to question C option सही हो जाएगा। सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी होती है? थायराइड, पैराथायराइड, पिचरी या एड्रिनल। तो आप सभी लोग लगभग जानते हैं, आसान सा प्रश्न है, फीडबैक आ चुका होगा आपका कि सबसे छोटी अंतःस्रावी जो ग्रंथि होती है वह हमारी कहलाती है, सभी लोग बताइए क्या वह पिचरी ग्रंथि है? जी जी हाँ दोस्तों, पिचरी ग्रंथि सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। यह ग्रंथि अग्र मस्तिष्क के डाई एनसेफेलान नामक भाग के नीचे की दीवार से खोपड़ी की इफनी इफ्निनॉइड अस्थि के सेला टर्सिक नामक गर्त से लटकती है। तो अंतःस्रावी ग्रंथि पिट्यूटरी की बात करेंगे। अगला, डीएनए के किसी पृथक किए गए स्ट्रेन को बयासी to eighty to ninety degree Celsius ताप पर रखा जाए तो क्या होगा? दोस्तों यदि डीएनए के किसी पृथक किए गए स्ट्रेन को बयासी से नब्बे डिग्री सेल्सियस पर या ताप पर रखा जाए तो यह आपका खंड खुल जाएगा, क्योंकि दोनों रज्जुक पृथक हो जाते हैं। क्या होगा? यह आपका खुल जाएगा और दोनों रज्जुक पृथक हो जाएंगे, क्योंकि डीएनए को 80 से 90 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करने से इसके दोनों सूत्रों के नाइट्रोजन क्षारकों के मध्य बने हाइड्रोजन बंध टूट जाते हैं और दोनों सूत्र पृथक हो जाते हैं। और इस क्रिया को क्या कहते हैं? सभी लोग बताइए, इस क्रिया को क्या कहते हैं? डिनेचुरेशन कहते हैं। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किसका स्रावण तंत्रिका स्रावी तंत्रिकी एक्सान के नियंत्रण में होता है? पीनियल ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि, अग्र पिट्यूटरी या पश्च पिट्यूटरी की बात करें तो किसका स्रावण तंत्रिका स्रावी तंत्रिकी एक्सान के नियंत्रण में होता है? और वह होता है पश्च पिट्यूटरी। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। I hope सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से प्रत्येक प्रश्न को समझ पा रहे हैं। दोस्तों फेरोगोन्स क्या होते हैं? जी हाँ, देखिए जो फेरोगोन्स होते हैं वह आपके जंतुओं में संप्रेषण हेतु उत्पन्न होने वाले एक रसायन होते हैं। फेरोमीन जंतुओं में संप्रेषण हेतु उत्पन्न होने वाले गंधयुक्त रसायन होते हैं जो बहिस्रावी ग्रंथियों द्वारा तरल पदार्थ के रूप में स्रावित होते हैं और तरल या गैस रूप में संचारित भी होते हैं। और ये फेरोमोन्स समान जाति के अन्य जातियों द्वारा सूंघ कर अथवा चख कर ग्रहण किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, पेंटोस तथा हेक्सोस ये हैं सामान्य मोनोसेकेराइड हैं, सामान्य डाइसेकेराइड हैं, समान पॉलीसेकेराइड हैं, समान ऑलिगोसेकेराइड्स हैं। देखिए जो पेंटोस होते हैं, पेंटोस और हेक्सोस ये जो होते हैं समान क्या कहलाते हैं? तो समान रूप से ये हमारे मोनोसेकेराइड होते हैं। पेंटोज मतलब क्या होता है? जैसे राइबोज, डीऑक्सीराइबोस और हेक्सोस जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, ये समान मोनोसेकेराइड होते हैं।
अगला प्रश्न है, डार्विन द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत कौन है? आपका उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत, रिकैपिटुलेशन का सिद्धांत, अनुवांशिक द्रव्य की निरंतरता का सिद्धांत। तो डार्विन द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत कौन सा हो जाता है? तो वह हो जाता है प्राकृतिक चयन का सिद्धांत। जी हाँ दोस्तों, डार्विन ने प्राकृतिक चयन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया और इसके अनुसार वे जीव जिनमें उपयुक्त विभिन्नताएं उत्पन्न हो जाती हैं जीवित रहते हैं, क्योंकि वे अपनी वातावरणीय दशाओं का सामना करने में सर्वाधिक उपयुक्त एवं सफल होते हैं, जबकि वातावरणीय दशाओं का सामना करने में असफल जीव नष्ट हो जाते हैं। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न दोस्तों, आंटोजेनी रिपीट्स फाइलोजेनी निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का कथन है? तो आंटोजेनी रिपीट्स फाइलोजेनी निम्नलिखित में से जिस सिद्धांत का हमारा कथन हो जाता है वह सिद्धांत है रिकैपिटुलेशन का सिद्धांत। जाति वृत्त की पुनरावृत्ति रिकैपिटुलेशन सिद्धांत से यह संबंधित है। इसके अनुसार आंटोजेनी यानी भ्रूणिक इतिहास सदैव फाइलोजेनी को दोहराया जाता है, यानी विकासी इतिहास को दोहराया जाता है। अगला प्रश्न है, परख नली शिशु को उत्पन्न करने के लिए भ्रूण को कौन सी अवस्था में स्त्री के शरीर में रोपित किया जाता है? परख नली शिशु को उत्पन्न करने के लिए भ्रूण को कौन सी अवस्था में स्त्री के शरीर में रोपित किया जाता है? बत्तीस कोष की अवस्था, चौंसठ कोष की अवस्था, हंड्रेड कोष की अवस्था, हंड्रेड सिक्सटी फोर कोष की अवस्था। दोस्तों परख नली शिशु को उत्पन्न करने के लिए भ्रूण को जिस अवस्था में स्त्री के शरीर में रोपित किया जाता है वह हमारी कौन सी कोष की अवस्था कहलाती है? और वह कहलाती है थर्टी टू कोष की अवस्था। परख नली शिशु उत्पन्न करने के लिए भ्रूण के थर्टी टू कोष की अवस्था से स्त्री के शरीर में रोपित किया जाता है, क्योंकि मनुष्यों में निषेचित अंडा प्राकृतिक युग्मनज की थर्टी टू कोश की अवस्था के बाद यह विभाजित नहीं होता है, इसलिए पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, शशक मनुष्य एवं अन्य प्लेसेंटल स्तनियों में अंड का निषेचन होता है। अंडाशय में, फैलोपियन नलिकाओं में, सर्विक्स में या गर्भाशय में होता है। तो शशक मनुष्य एवं अन्य प्लेसेंटल स्तनियों में अंडों का जो निषेचन होता है वह आपके फैलोपियन नलिकाओं में होता है, अर्थात हम एम्पुला में होता है। किसकी बात करेंगे? एम्पुला की बात करेंगे। अगला है विनिमय क्या होता है दोस्तों? जी हाँ, क्रॉसिंग ओवर एक सूत्री अवस्था होता है, सिंगल स्टैंडर्ड होता है, द्विसूत्री, चतुर्सूत्री या अष्टसूत्री होता है। तो विनिमय जो क्रॉसिंग ओवर होता है वह हमारा कहला जाता है चतुर्सूत्री अवस्था, फोर स्टैंडर्ड।
अर्धसूत्री विभाजन में पूर्वावस्था प्रथम की पैकीटीन प्रावस्था के दौरान गुणसूत्र चतुर्संयोजी अवस्था में होते हैं, अर्थात चार भुज, चार भुजाओं वाले दो क्रोमेटिड्स होते हैं और इस अवस्था में प्रावस्था में गुणसूत्र विनिमय होता है, जिसमें समाज या समजात गुणसूत्रों के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच गुणसूत्र खंडों को आदान प्रदान होता रहता है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। मनुष्यों में एक्सओ प्रकार का गुणसूत्रीय असमानता का कारण उत्पन्न होता है, किसके कारण होता है? तो यह टर्नर सिंड्रोम के अकॉर्डिंग। टर्नर सिंड्रोम एक लिंग गुणसूत्र के कम हो जाने के कारण उत्पन्न होता है। इस सिंड्रोम से पीड़ित रोगी सदैव स्त्री होती है, जिनमें कुल आपके 45 गुणसूत्र अर्थात 44 कायिक गुणसूत्र व एक लिंग गुणसूत्र यानी एक्स गुणसूत्र होता है और इसे हम 44 प्लस एक्सओ द्वारा प्रदर्शित करते हैं। और टर्नर सिंड्रोम से पीड़ित स्त्रियां सदैव क्या होती है? बंद होती हैं। इसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला है, प्रतिशत चिन्ह का प्रयोग निम्नलिखित में से किसे दर्शाने के लिए होता है? जी हाँ दोस्तों, जो प्रतिशत चिन्ह होता है यह किसे के लिए होता है? तो एक व्यास सममित पुष्प को दर्शाने के लिए होता है। इसलिए होता है। देखिए, जब पुष्प द्विपार्श्वीय सममित होता है अर्थात इसे केवल एक ऊर्ध्वतल में केवल दो समान भागों में विभाजित किया जाता है, तो ऐसे पुष्प को एक व्यास सममित पुष्प कहते हैं। जैसे आपका एढ़ेटोडा, मटर, लॉर्किस्पर, ओसिमम, ये सारे हैं। और पुष्प की एक व्यास सममित दशा को चिन्ह द्वारा प्रदर्शित किया गया है और जो चिन्ह हम आपको बता रहे हैं, दिखा रहे हैं, प्रश्न पर किया गया है। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सा आ, आर्निथीन चक्र के घटक है? देखिए, आर्निथीन चक्र के जो हमारे घटक कहला जाते हैं वह हमारे आर्निथीन, सिटुलिन और आर्जिनिन हो जाते हैं। यह चक्र लीवर की कोशिकाओं में संपादित होता है और इन चक्र के मुख्य घटक आर्जिनिन, आर्थिनिन और सिटुलिन होते हैं। और यूरिया चक्र की खोज हैंस क्रेब्स द्वारा कार्ट हेंसिलिएट द्वारा की गई थी। आर्निथीन चक्र अथवा क्रेब्स हेंसिलिएटेड चक्र अथवा यूरिया चक्र की खोज किसने की? हैंस क्रेब्स तथा कर्ट हेंसिलिएट द्वारा की गई थी।
अगला प्रश्न है कि मास्ट कोशिकाओं द्वारा स्रावण होता है, सीरोटोनिन का, हिस्टोमीन का, हिपेरिन का या उपरोक्त सभी का होता है। तो मास्ट कोशिकाओं द्वारा स्रावण किसका होता है? तो वह होता है सीरोटोनिन का भी, हिस्टामिन का भी और हिपेरिन का भी होता है, अर्थात उपरोक्त सभी का होता है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नो डाउट, आई होप आप समझ गए होंगे। इसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। देखिए दोस्तों, आधुनिक मनुष्य का नवीनतम एवं सीधा प्रागैतिहासिक पूर्वज कौन सा कहलाता है? जी हाँ, आधुनिक मनुष्य का नवीनतम एवं सीधा प्रागैतिहासिक पूर्वज क्रोमैग्नान, प्री नियंडरथल, नियंडरथल या इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा क्रोमैग्नान। क्रोमैग्नान मानव अर्थात होमोसेपियंस फॉसिलिस आधुनिक मनुष्य का नवीनतम एवं सीधा प्रागैतिहासिक पूर्वज है, जो हमारा कहलाता है क्रोमैग्नान। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस संघ में वेलाइजर लार्वा पाया जाता है? मोलास्का, एकिनोडर्मेटा, अर्थोपोडा या निडेरिया की बात करेंगे। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। किस संघ में आपका वेलाइजर लार्वा पाया जाता है? और वह संघ कहलाता है मोलास्का। जी हाँ दोस्तों, वेलाइजर लार्वा संघ मोलस्का में पाया जाता है। अगला प्रश्न है, दायां फुफ्फुस यानी राइट लंग जो है विभाजित होता है चार पालियों में, दो पालियों में, छह पालियों में, आठ पालियों में। सभी लोग बताइए। तो दायां जो फुफ्फुस होता है, राइट लंग जो होता है, किस के विभाजित होता है, कितने पालियों में विभाजित होता है? तो वह आपके चार पालियों में विभाजित होता है। शशक का दायां फुफ्फुस यानी राइट लंग चार पालियों में विभाजित होता है। पहला होता है अग्र एजाइगम पाली, दूसरा दाई अग्रपाली, तीसरा दाई पश्च पाली, चौथा पश्च एजाइगस पाली। तो चारों ये चीजें आपके पाली हो जाती हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, हीमोग्लोबिन में निम्नलिखित में से किसके प्रति सर्वाधिक बंधुत्व पाया जाता है? C O two, O two, C O, N H three. सभी लोग बताइए, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। हीमोग्लोबिन किसके प्रति सर्वाधिक बंधुत्व पाया जाता है? और वह हमारा कहलाता है ऑक्सीजन। जी हाँ दोस्तों, ऑक्सीजन की तुलना में कार्बन मोनोऑक्साइड के प्रति हीमोग्लोबिन की बंधुता 250 गुना अधिक होती है। हीमोग्लोबिन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ मिलकर चेरी के समान लाल रंग वाला एक यौगिक कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। तो क्या हम ऑक्सीजन के ज़्यादा हमारा कौन सा होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड, इसलिए हम कार्बन मोनोऑक्साइड के ऑप्शन पे सही करेंगे। जी हाँ, हीमोग्लोबिन किसके प्रति सर्वाधिक बंधुत्व पाया जाता है? कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, यह ऑक्सीजन की तुलना में 250 गुना अधिक होता है, इसलिए हम किसको करेंगे? कार्बन मोनोऑक्साइड को करेंगे। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न, कुछ आर्थ्रोपोड्स में उपस्थित ग्रीन ग्रंथियां सहायक होती हैं श्वसन में, उत्सर्जन में, पाचन में या जनन में। तो कुछ आर्थ्रोपोड्स जो उपस्थित ग्रीन ग्रंथियां होती हैं वह किसमें आपकी सहायक होती हैं? तो वह आपके उत्सर्जन में। क्या हम सही कह रहे हैं? जी हाँ दोस्तों, ये ग्रंथियां उत्सर्जन में सहायक है। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न है कि स्तनियों में प्लीहा या स्प्लीन का कार्य होता है रक्त को, रक्तदाब को नियंत्रित करना, यकृत की सहायता करना, हीमोपाइटिक ऊतक के रूप में कार्य करना या वृक्कों की सहायता करना। दोस्तों स्तनियों में जो प्लीहा होता है, स्प्लीन का जो कार्य होता है वह क्या होता है? वह आपके हीमोपाइटिक ऊतक के रूप में कार्य करना होता है, क्योंकि प्लीहा जो होता है लिम्फोनोड्स में श्वेत रक्त कणिकाओं W B, W B C का यह संश्लेषण होता है। अगला प्रश्न, मकड़ी का नाइट्रोजनी वर्ज्य उत्पाद होता है यूरिक अम्ल, अमोनिया, गुआनिन या इनमें से कोई नहीं। तो मकड़ी का नाइट्रोजनी जो वर्ज्य उत्पाद होता है वह हमारा कहला जाता है गुआनिन, क्योंकि मकड़ियों द्वारा उत्सर्जित नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थ गुआनिन होता है, अतः इन्हें गुआ, गुआनोटोलिक जंतु भी कहा जाता है। गुआनिन न्यूक्लियोटाइड उपापचय का एक वर्ज्य उत्पाद है, वेस्ट प्रोडक्ट होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है जो मॉक क्वेश्चन आप सभी के लिए रहेगा कि काइटिन कवकी कोशिका भित्ति जल अपघटन द्वारा प्राप्त होता है सेल्यूलोज, एन एसिटिक ग्लूकोसामीन, अर्ध सेल्यूलोज या एन एसिटिक म्यूरेमिक अम्ल का एक संघटक। तो काइटिन कवकी कोशिका भित्ति जल अपघटन के द्वारा प्राप्त होती है। क्या प्राप्त होती है आपको कमेंट करके बताना, फीडबैक करके बताना है। और ये प्रश्न आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न रहेगा। साथ ही साथ टॉप थर्टी में आपने कितना स्कोर प्राप्त किया ये भी आपको कमेंट करके बताना है। मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलता हूं आपकी अगली क्लास पर सेवन पी एम पे बाल विकास पेडागॉजी के लाइव क्लास के साथ। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।